हेलो फ्रेंड्स, एक बार पुनः आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी 26 पे। और आज के वीडियो के माध्यम से बच्चों हम लोग देखने का प्रयास करेंगे जो बीए फर्स्ट सेमेस्टर के बच्चे होंगे और जिन्होंने एमजेसी यानी ऑनर्स के रूप में इतिहास विषय को चुना होगा, तो उनके सिलेबस में ये चर्चा है कि प्राचीन काल में धर्म की अवधारणा और उसी में एक और पार्ट है कि धर्म के साथ साथ आपको दर्शन भी पढ़ना है। तो दोनों को अलग अलग पढ़ना, चूँकि आपके प्रश्न ऐसे ही बनेंगे कि प्राचीन काल में धर्म की क्या अवधारणाएँ थी और फिर दूसरा प्रश्न ये बनेगा कि प्राचीन काल में दर्शन जो है तो उनके बारे में आपसे प्रश्न बनेगा। तो ये दोनों को सेपरेट आपको पढ़ना है, चूँकि अलग अलग वीडियो में पढ़िएगा तभी आप समझ भी पाइएगा। आपके सिलेबस में मेंशन है इसलिए हमने इस टॉपिक को चुना है और यूनिट जो आपका यूनिट थर्ड है उसी का ये पार्ट है। तो चलिए आज उसी को देखते हैं। तो देखिए प्राचीन काल में होता क्या है कि आप देखेंगे जब prachin Bharat की शुरुआत होती है हमारे इतिहास में, तो आप देखेंगे इसमें कई एक धर्म का उदय हुआ। जैसे कि हिंदू धर्म है, फिर आप देखिए हिंदू धर्म को ही सनातन धर्म बोलते हैं, आज भी आप जानते हो सनातन धर्म, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, इस्लाम धर्म और सिख धर्म, ये महत्वपूर्ण धर्म है। इसी रूप में इनका उदय भी हुआ। पहला तो हिंदू धर्म था, उसके बाद बौद्ध धर्म या जैन धर्म, दोनों को ही आप मान लीजिए, और तीसरा जो है इस्लाम और चौथा जो है सिख धर्म। ये तमाम धर्मों का उदय हुआ भारत में। तो इन्हीं के बारे में हम लोगों को पढ़ना है आज। तो आज हम लोग केवल हिंदू धर्म को पढ़ेंगे, तो उसके बाद इसके विशेषताओं को देखेंगे, सभी धर्म को पढ़ लेंगे तो फिर उनकी बारी बारी से विशेषताओं को देख लेंगे। तो चलिए पहले हम लोग हिंदू धर्म को देखते हैं। तो देखिए हिंदू धर्म का उदय जो होता है भारत में, ये माना जाता है कि देखिए prachin Bharat में से ही इसके इंट्रोडक्शन में आप जब लिखेंगे तो लिखिएगा प्राचीन काल से ही में धर्म की अवधारणाएँ भारत में काफ़ी प्राचीन रही है। यानी प्राचीन काल से ही हमारे भारत में कई एक धर्म प्रचलन में था और उसको लोग मानते थे। जैसे हिंदू धर्म है, फिर बौद्ध धर्म है, फिर जैन धर्म है, इस्लाम है, फिर सिख धर्म है। ये तमाम धर्म का विकास जो है वो क्रमिक रूप से हुआ, यानी एक एक करके हुआ, धीरे धीरे से हुआ, जो वर्तमान समय में भी न केवल भारत में अपितु संपूर्ण विश्व में प्रचलित है। ये जो धर्म है इसका जो विकास हुआ है भारत में, ये केवल भारत में ही प्रचलित नहीं है। हिंदू धर्म केवल भारत में ही नहीं माना जाता है, अन्य देशों में भी माना जाता है। उसके बाद देखिए इस्लाम धर्म जो है वो केवल भारत में ही नहीं बल्कि इस्लाम के तो कई एक, जैसे पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, ये तमाम जो देश हैं यहाँ भी माने जाते हैं इसको, या उनको मानने वाले लोग रहते हैं। उसी तरह बौद्ध धर्म, जो कि बौद्ध केवल बौद्ध धर्म का उदय तो भले ही भारत में हुआ, लेकिन इसका विकास जो होता है आप देखिएगा वो चाइना है, म्यांमार है, इन तमाम क्षेत्रों में, कंबोडिया वाला इलाका है, तो इन क्षेत्रों में भी इसका विकास प्रसार हुआ। तो उसको भी हम लोग बारी बारी से धर्मों को देखते जाएंगे। उसी तरह आप देखिए सिख धर्म, सिख धर्म का भारत में जितना लोग रहता है उससे ज़्यादा आप जानते हैं कि कनाडा में भी लोग रहते हैं सिख धर्म के लोग।
तो इस तरह से आपको ध्यान में रखने हैं। तो ये तमाम जो धर्मों का विकास हुआ ये एकाएक नहीं हो गया कि एकाएक हो मतलब शुरू हुआ और हो गया, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, धीरे धीरे हुआ और धीरे धीरे ये धर्म जो है अन्य देशों में भी प्रचलन में आया। तो ये बात ध्यान में रखनी है। उसके बाद आप देख लेते हैं हम लोग एक एक करके धर्म को देखना है। चूँकि देखिए सभी धर्म को एक एक करके आप नहीं देखिएगा तो आपसे अगर प्रश्न पूछ दे इस्लाम धर्म पर टिप्पणी कीजिए तो आप कहाँ से कीजिएगा इस्लाम धर्म पे, जब आपने इस तरह नहीं पढ़ा होगा तो आपसे बनने वाला नहीं है। उसी तरह आपसे पूछेगा हिंदू धर्म के बारे में बताइए, उसकी विशेषताओं को बताइए। तो देखिए किसी भी चीज़ की विशेषता तभी बता पाइएगा जब उसके विकास को बता पाइएगा, यानी उसका विकास कैसे कैसे हुआ उसको बता दीजिएगा तो विशेषता भी धीरे धीरे आपको समझ में आता जाएगा। तो चलिए उन्हीं चीज़ों को आज समझते हैं। और आज हम लोग का जो है वो हिंदू धर्म, इस धर्म के टॉपिक में यानी कि जो आपको रिलीजन पढ़ना है उसमें हिंदू धर्म को देखते हैं। तो हिंदू धर्म का जो विकास होता है बच्चों, इसके बारे में कहा जाता है ना कि प्राचीन काल में जब हड़प्पा सभ्यता चल रहा था ना तो उसी समय इसका विकास हुआ। लेकिन जानते हैं प्राचीन काल में हड़प्पा सभ्यता का जो दौर था उस समय इसके बारे में कोई स्पष्ट जानकारी नहीं मिलती है। चूँकि देखिए कोई भी धर्म दर्शन है उसके विकास के बारे में स्पष्ट जानकारी तब मिल पाती है जब उसके बारे में कुछ लिखा हुआ हो, यानी लिखित साक्ष्य हो। तो उस समय का लिखित साक्ष्य है हड़प्पा सभ्यता का, बट उसको पढ़ा ही नहीं गया। जब पढ़ा नहीं गया है तो बच्चों तो इसके बारे में यह स्पष्ट हो ही नहीं पाता है कि आखिर उस धर्म उस समय क्या-क्या धर्म चलता था या नहीं था। लेकिन उस समय की कुछ जो मोहर है या फिर जो उस समय की मिट्टी की बर्तन बने हुए हैं तो उस पर आप देखिएगा कुछ ऐसे चित्र बने हुए हैं जिसमें देखिएगा कोई दिखाया जाता है कि कोई नाग पूजा कर रहा है, कोई कोई व्यक्ति है कि कोई सांप है तो उसके सामने पूजा कर रहा है, उसको अगरबत्ती दिखा रहा है। ऐसा कहीं कहीं कुछ ऐसा भी ये मिल जाता है। जैसे हड़प्पा से देखिएगा स्वास्तिक चिन्ह का भी प्रमाण मिल जाता है। तो स्वास्तिक चिन्ह जानते हैं इस तरह होता है, तो इसका भी प्रमाण कहाँ से, हड़प्पा से मिल जाता है। तो यह भी बोला जाता है कि भाई देखिए ये तो हमारे धर्म का है, तो हो सकता है कि हिंदू धर्म का विकास यानी सनातन धर्म का विकास हड़प्पा काल से ही हुआ होगा। लेकिन इसके बारे में जब तक पढ़ाई पढ़ा नहीं जाएगा इसके सोर्स को, तब तक ये कहना बहुत ही दुविधापूर्ण है कि उस समय हुआ था या नहीं हुआ था, या लोग अपनी आस्था के लिए करते थे। जिससे देखिएगा उस समय की जो स्त्री पुरुष हैं वो सभी अपने प्राइवेट पार्ट का भी पूजा पाठ करते थे, जैसे कि रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो होता है तो उसका भी पूजा पाठ उस समय होता था। तो इन तमाम चीज़ों का पूजा पाठ होता था, उस काल का ये प्रचलन में था। तो इसके बारे में कुछ स्पष्ट अभी तक नहीं कहा गया है कि हिंदू धर्म वहीं से विकसित हुआ। लेकिन अब देखते हैं हम लोग हड़प्पा काल में कौन कौन सी पूजाएँ की जाती थी, किन की किन की की जाती थी, उसको बस देख लीजिए। अब जितनी बातें बोले वही हमने लिखा है इस स्लाइड में, आपको जो दिख रहा है वही चीज़ें हैं। जैसे पृथ्वी की पूजा की जाती थी यानी धरती की, उसका जल का पूजा किया जाता था हड़प्पा काल में, नाग देवता का पूजा किया जाता था, फिर पीपल वृक्ष का पूजा किया जाता था। ये सभी चीज़ जो तुलसी है, तुलसी का जो पेड़ है आज भी पूजा जाता है, तो वो हड़प्पा काल से ही प्रचलन में है, हड़प्पा काल में भी उसका पूजा किया जाता था। तो ये ध्यान में रखिएगा।
तो ये तो हड़प्पा काल की बात हुई। अब देखते हैं हम लोग वैदिक काल। तो वैदिक काल में क्या होता है बच्चों कि वैदिक काल जानते हैं हड़प्पा काल के बाद का काल है। वैदिक काल के बारे में हमने कई एक बार डिस्कस किया कि 1500 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व के काल को हम लोग क्या बोलते हैं, वैदिक काल बोलते हैं। तो वैदिक काल में क्या होता है बच्चों कि इस समय देखिए ऋग्वेद है, फिर सामवेद है, यजुर्वेद है और अथर्ववेद है। इन तमाम वेदों में ये ईश्वर की कल्पना की गई है, यानी कि भगवान के लिए पूजा पाठ करने के लिए उनके लिए मंत्रों को लिखा गया है और कहा गया है कि इन मंत्रों का उच्चारण अगर आप करते हैं तो वो भगवान खुश होंगे। तो यही सब वेद में, तो वेद में ही देखिएगा यज्ञ के बारे में, याज्ञिक अनुष्ठान के बारे में, पूजा पाठ के बारे में, ये तमाम चीज़ों के बारे में लिखित तौर पर मतलब मौखिक चर्चा था, बाद में वो लिखित रूप में आ गया। और इसी समय क्या होता है कि सही रूप से आप देखिएगा वैदिक काल में ही हिंदू धर्म का विकास होता है। और इसके बारे में बोला जाता है कि हिंदू धर्म का सही रूप से अगर विकास हुआ है कहीं या सनातन धर्म का विकास हुआ है तो वो वैदिक काल में ही। और देखिए इस समय जब वैदिक काल में जब इस धर्म का विकास हो रहा है ना, हिंदू धर्म का, तो उस समय जानते हैं विश्व में किसी भी देश में कोई अन्य धर्म का विकास भी नहीं हुआ था। वहाँ के लोग उतना धर्म वर्म के बारे में नहीं जानते थे। इसीलिए कहा जाता है कि हिंदू धर्म जो है या सनातन धर्म जो है वो विश्व का सबसे प्राचीनतम धर्म है। ये नहीं है कि नया है, ये सबसे प्राचीन माना जाता है। तो ये भी आपको ध्यान में रखने हैं। तो उस समय क्या होता था कि जो वैदिक काल है उस समय क्या होता था, इस समय आप देखिएगा हिंदू धर्म का विकास तो हो ही रहा है और उसी समय शिव है, रुद्र है, इंद्र है, उसके बाद देखिए वरुण है, नासत्य है, अश्विनी कुमार है, वायु है, ये तमाम चीज़ों का पूजा पाठ उस समय होने लगा, होना प्रारंभ हो गया। और राजा जब अपना राज्याभिषेक भी करता था ना, उस समय आप देखिएगा सभा समिति जैसी संस्थाएँ हैं वैदिक काल में, तो उस समय देखिएगा जो चुन के राजा कबीले का मुखिया होता था वो उसका राज्याभिषेक भी जो होता था ना वो मंत्रोच्चारण के द्वारा होता था, यानी उसका अब राज्याभिषेक भी होने लगा, यानी कि वो ईश्वर की शपथ लेता था कि हम अब जो हम कार्य करेंगे यहाँ पे अपनी जनता के लिए या अपने कबीला के लोगों के लिए, तो वो उनके भलाई के लिए करेंगे। तो ये शपथ भी उस समय लिया जाने लगा। कब? तो वैदिक काल में। तो इसी तरह आप देखिएगा सबसे पहली बार जो प्रमाणिक माना जाता है हिंदू धर्म के विकास के बारे में कि वो वैदिक काल ही है। और इसी समय से बोला जाता है कि हिंदू धर्म का विकास और प्रचार प्रसार होना आरंभ हो गया। लेकिन एक बात जान लीजिए, जब हिंदू धर्म का विकास हो रहा था ना, तो इस समय इसमें क्या थी कि जो इसको मानने वाले, धर्म को मानने वाले लोग थे, वो काफ़ी ही उच्च कोटि के लोग थे। यानी उच्च कोटि का मतलब यहाँ ये समझिए, जो इस धर्म का प्रचार प्रसार या मंत्रोच्चारण करते थे या मंत्रों को जानते थे, वो काफ़ी उच्च होते थे। यानी उनका जो मंत्र होता था ना, वो शुद्ध एकदम संस्कृत होता था। आज जो हम लोग संस्कृत पढ़ते हैं उस संस्कृत में नहीं, उसको वैदिक संस्कृत बोला गया है। और आज के संस्कृत को हम लोग लौकिक संस्कृत बोलते हैं। यानी वैदिक काल के बाद जो चीज़ों को स्पष्ट और सरल ढंग से प्रस्तुत किया गया है, वो संस्कृत हम लोग बोलते हैं। हम लोग कलिष्ठ यानी कि जो कठिन संस्कृत है उसको नहीं बोलते हैं बच्चों, ये ध्यान में रखिएगा आप। उसके बाद देखिए क्या होता है, वैदिक काल के पश्चात आप देखिएगा जब वैदिक काल ख़त्म होता है तो उसके बाद देखते हैं समाज में कई एक धर्म और भी विकसित हुए, जैसे जैन धर्म हुआ, बौद्ध धर्म हुआ, इसका विकास होने लगा। जब वैदिक काल के बाद इन धर्मों का विकास हुआ तो इससे क्या हुआ जानते हैं, समाज में हिंदू धर्म को मानने वाले या सनातन धर्म को मानने वाले लोग भी धीरे धीरे वैदिक धर्म से हटकर वो कहाँ जाने, यानी हिंदू धर्म से हटकर कहाँ जाने लगे, वो बौद्ध धर्म को अपनाने लगे, जैन धर्म को अपनाने लगे। जैसे चार्वाक्य वाला <clears throat> कंसेप्ट आया तो उसको अपनाने लगे, आजीवक धर्म को अपनाने लगे। यानी आप देख पाइएगा कि वैदिकोत्तर काल आते आते बौद्ध धर्म और जैन धर्म काफ़ी समाज में हावी हो गया और इस समय हिंदू धर्म क्या हुआ, कमज़ोर पड़ गया। तो इसके बाद क्या होता है कि फिर इसको कब बढ़ावा मिला, जब आप देखिएगा मगध का उत्कर्ष होना प्रारंभ हो गया, तो उस समय कई एक शासकों ने इसको बढ़ावा दिया। तो इसलिए हम यहाँ अभी शासक के बारे में डिबेट नहीं कर रहे हैं, क्योंकि आप हो सकता है जानते हो या उन शासकों का नाम नहीं जानते हो, तो आपको लगेगा सर आप तो पढ़ा दिए लेकिन भारी हो गया, अब तो हमसे याद ही नहीं हो रहा है। तो वैसा चीज़ हम करेंगे भी नहीं और हमारे करने की कोई आस्था भी नहीं है कि हम आपको वो चीज़ याद ही नहीं हो, ऐसा कुछ हम बताने का प्रयास नहीं करेंगे। आपको केवल और केवल कंसेप्ट देना है ताकि आप लिख के आ जाइए और आपको बेहतरीन नंबर मिल जाए। आप देखिएगा यूट्यूब पर ऐसा कोई नहीं पढ़ाया है, जैसी तैयारी आपको हम करा रहे हैं उस तरह आप देख लीजिए, पूरा का पूरा यूट्यूब आप खंगाल दीजिए, आपको नहीं मिलने वाला है, जो कि सिलसिलेवार ढंग से और एकदम पंक्चुअल तरीके से, जो कि आसान तरीके से समझा जा सके। उसके बाद देखिए अब वैदिक काल ख़त्म हो गया, वैदिकोत्तर काल ख़त्म हो गया, अब आता है मौर्य काल। तो मौर्य काल में क्या होता है बच्चों, इस समय आप देखिएगा हिंदू धर्म पुनः जो चंद्रगुप्त मौर्य है उसके समय विकास में रहा। उसके बाद देखिए बिंदुसार शासक बनता है, बिंदुसार के बाद अशोक बनता है। तो जब अशोक शासक बना ना तो वो बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार करने लगा और वो बौद्ध धर्म को ज़्यादा प्रश्रय देने लगा, यानी उसको अपनाने लगा। ऐसे चंद्रगुप्त मौर्य के समय में जानते हैं जैन धर्म को वो अपना लिया था। कौन? चंद्रगुप्त मौर्य। भले ही वो जैन धर्म को अपना लिया था लेकिन वो हिंदू धर्म को भी मतलब प्रश्रय देता था। उसी तरह आप देखिएगा अशोक, अशोक बौद्ध धर्म को अपना लेता है, ठीक है, लेकिन तब भी वो हिंदू धर्म के वाले जो मानने वाले लोग हैं उनको बोलता था कि देखिए आप जिस धर्म को मानते हैं आप उसको भी मानिए, उससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हम अगर बौद्ध धर्म मानते हैं तो हम मानेंगे। यही बात वो अशोक बोलता था और वो अपने धर्म को मानता था, बौद्ध धर्म को मानता था, बट वो क्या है कि हिंदू धर्म के लोगों को ये नहीं बोलता था कि आप बौद्ध धर्म को मानने लगिए, यानी उनके ऊपर कोई प्रहार नहीं करता था या गलत होता ना कि उनको शोषित करना, वैसा कोई कार्य नहीं करता था। तो इस समय भी मौर्य काल में भी ये धर्म चलता रहा, इसका विकास होता रहा। उसके बाद देखिए मौर्योत्तर काल आया। जब आप देखिएगा अशोक का मृत्यु हो जाता है, उसके बाद वृद्ध सबसे अंतिम शासक बृहद्रथ होता है मौर्य वंश का। उसके बाद उसकी हत्या करके जो है पुष्यमित्र शुंग के द्वारा शुंग वंश की स्थापना कर दी जाती है। तो नाम याद रखिए पुष्यमित्र शुंग, ठीक है। यहाँ पे देखिए शुंग होगा, ये गलती से सुंड लिखा गया, शुंग ग यहाँ कर दीजिए। और पुष्यमित्र शुंग के द्वारा शुंग वंश की स्थापना कर दी गई। जब शुंग वंश की स्थापना की गई ना बच्चों, तो ये पुष्यमित्र शुंग जो है ना खुद ही एक ब्राह्मण था। तो इसके बारे में बोला जाता है ये ब्राह्मण था और इसने ब्राह्मण धर्म को भी प्रश्रय दिया। इसने न केवल ब्राह्मण धर्म को बल्कि बौद्ध धर्म को भी प्रश्रय दिया। इसने बौद्ध धर्म को भी प्रचार पर उसका भी मतलब जो है उसको भी एक तरह से उसको भी अपनाया और उसको भी प्रचार प्रसार करने का अधिकार दिया वहाँ यहाँ के लोगों को। और इसके साथ साथ इसने हिंदू धर्म को भी मतलब प्रचार प्रसार उसका भी कराया। और इसी समय आप देखिएगा जब पुष्यमित्र शुंग के द्वारा दो बार अश्वमेध यज्ञ भी कराया गया। किसके द्वारा? तो पुष्यमित्र शुंग के द्वारा। तो जिससे ये पता चलता है कि इसने भी हिंदू धर्म को काफ़ी प्रचार प्रसार के कार्य में किया। उसके बाद देखिएगा कि कुषाण जो थे वो बाहरी थे, मतलब विदेशी थे, और वो लोग भी भारत जब आए तो उन्होंने भी देखिए उनके सिक्कों पर कृष्ण है, बलराम है, इन सभी का चित्र मिलता है। यानी इन सभी चीज़ मतलब देवी देवताओं का वो चित्र अंकित करवाते थे। उसके बाद देखिए त्रिशूल का चित्र अंकित करवाते थे, शिव का चित्र अंकित करवाते थे अपने सिक्कों पर। तो जिससे यह स्पष्ट हो जाता कि इस समय तक हिंदू धर्म जो है फला फूला और काफ़ी विकसित होता रहा। उसके बाद देखिए सातवाहन काल में भी यही स्थिति रही। लेकिन जब आप देखिए गुप्त काल आता है तो गुप्त काल में हिंदू धर्म में ही एक ब्रांच और खुल जाता है और उसको बोलते हैं वैष्णव धर्म, जो कि हिंदू धर्म का ही नाम रहता है खाली। तो वैष्णव धर्म में क्या होता है कि इस समय वैष्णव धर्म का मतलब भगवान विष्णु की पूजा ज़्यादा की जाने लगी, उसकी उपासना ज़्यादा होने लगी। आप अभी भी जानते हैं कि हमारे समाज में विष्णु जी की पूजा की जाती है, शिव जी की पूजा की जाती है, रुद्र की पूजा की जाती है, ये तमाम जो देवी देवता हैं इनकी पूजा की जाती है, पार्वती की पूजा की जाती है, लक्ष्मी की, सरस्वती की। तो ये जो कंसेप्ट था ना ये प्राचीन काल से ही चला आ रहा है, ये अभी कुछ नहीं हुआ है, नया नहीं है, ये काफ़ी पुराना है जो कि अभी तक चलता आ रहा है। तो वही हुआ कि गुप्त काल में भी ये चीज़ चलता रहा। उसके बाद गुप्तोत्तर काल में देखिएगा राजपूत शासक जब बनते हैं तो आप देखिएगा गुप्त काल में एक चीज़ और याद रखिएगा कि इस समय के कई एक शासक हुए, जैसे समुद्रगुप्त है, गुप्त है, चंद्रगुप्त द्वितीय जिसको विक्रमादित्य बोलते हैं वह है, कुमारगुप्त है, ये तमाम लोग जो हुए ना ये वैष्णव धर्म को प्रश्रय दिए और इन्होंने इसके प्रचार प्रसार का कार्य किया। इसके अलावा हिंदू धर्म को भी काफ़ी तेज़ी से इस समय विकास हुआ। हिंदू धर्म का सबसे ज़्यादा विकास गुप्त काल में ही हुआ, वैदिक काल के बाद ज़्यादातर माना जाता है। उसके बाद देखिएगा गुप्त काल के बाद राजपूत लोगों का शासन हुआ। राजपूत वंश के लोगों ने शासन भारत में करना, जैसे गढ़वाल है, उसके बाद कई एक वंश हुए, जैसे पाल, प्रतिहार, राष्ट्रकूट, चंदेल है, चौहान है, ये तमाम जो भी वंश हुए गुप्त काल के बाद, इन सभी लोगों ने हिंदू धर्म को काफ़ी विकास और विकसित करने का कार्य किया। और इसी समय आप देखिएगा भारत में क्या होता है कि जो 1206 ईस्वी में दिल्ली सल्तनत की स्थापना हो जाती है। जब दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई ना बच्चों, तो उन लोगों ने यहाँ पे इस्लाम का प्रचार प्रसार करना प्रारंभ कर दिया। कई एक जो है हमारे मंदिर थे हिंदू धर्म से रिलेटेड, उनको तोड़वाने का कार्य कर दिया किन्होंने, तो जो मुस्लिम शासक भारत आए उनके द्वारा करा दिया गया। वो इस्लाम को मानते थे, वो हिंदू को तो मानते नहीं थे, हिंदू धर्म को। तो उन्होंने हिंदू धर्म के एवज में उन्होंने क्या किया कि यहाँ के सभी मंदिर मस्जिद को, मतलब सॉरी मस्जिद नहीं, मंदिर को तोड़वाना प्रारंभ कर दिया और मस्जिद का निर्माण कराना प्रारंभ कर दिया। तो जिससे क्या हुआ कि भारत में पुनः एक बार देखिएगा कि जब सल्तनत और मुग़ल पीरियड चल रहा होता है तो उस समय हिंदू धर्म काफ़ी गर्त में चल जाता है, यानी उस समय हिंदू धर्म का उतना ज़्यादा विकास नहीं हो पाता है। फिर आप देखिए शिवाजी जब हुए दक्षिण भारत में, आप शिवाजी मराठा साम्राज्य स्थापित होता है, तो उस समय आप देखिएगा फिर उस काल में हिंदू धर्म का प्रचार प्रसार तेज़ी से होना प्रारंभ हो जाता है और फिर धीरे धीरे ये क्रमिक रूप से चलता रहा और अभी तक आप देख सकते हैं। ये हमने एक कोशिश किया है कि प्राचीन काल में जो विकास हुआ अभी तक समझाने का, यानी अभी तक के दौर को इसमें रिलेट करने का। तो हमारा प्रयास था एक छोटा वीडियो के ही माध्यम से सही, ताकि आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए आपको इस तरह से तैयारी करा दी जाए जो कि हिंदू धर्म का एक विकास क्रम जो है उसको आप जान सकें। और हमने वही प्रयास किया है, हमने कोई ज़्यादा भर, भारी भरकम चीज़ें नहीं ली। आप अगर पुस्तकों को पढ़िएगा ना तो उसमें दुनिया जहान का फैक्ट है, लेकिन हमने उन चीज़ों को समेट के रखा और उन चीज़ों को दिया ही, साथ ही साथ आपको कंसेप्ट देने का कार्य किया। अगर आपके पास कंसेप्ट होगा तो आप किसी भी उत्तर को लिख दीजिएगा, आप निश्चिंत रहिए। जब धर्म दर्शन हम लोग बाद में, जब हम लोग एक एक करके जब आपका सेकंड सेमेस्टर में धर्म को पढ़ना होगा ना, तो वहाँ पे और उसको डिटेल में हम लोग जानेंगे। बट आपके सिलेबस में बस उसके कंसेप्ट यानी अवधारणा को जानना है, तो हमारे हिसाब से ये काफ़ी है, इनफ है हिंदू धर्म का। उसके बाद हम लोग देखेंगे इस्लाम को, बौद्ध को, जैन को और सिख को, ये तमाम धर्मों को एक एक करके हम लोग देख लेंगे और जल्दी ही देख लेंगे। इसके लिए कंटिन्यू आप हमारे चैनल पे बने रहिए, रेगुलर इसके ऊपर वीडियो आएगा। तीन चार क्लास में ये ख़त्म हो जाएगा और एक क्लास में आपका जो भारत में दर्शन की अवधारणाएँ हैं तो उसको हम लोग ख़त्म कर देंगे। तो इस तरह क्या होगा, ये टॉपिक आपका ख़त्म हो जाएगा। तो चलिए, अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए वीडियो को, शेयर ज़रूर कीजिए और अपने जो आपके मित्र हों जो इतिहास विषय से जुड़े हों तो उनको ज़रूर शेयर करके उनको भी इस लाभ का, यानी इस लाभ को प्राप्त करने का अवसर दीजिए ताकि वे भी इससे लाभान्वित हो सकें। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए, जितना भी हमने टॉपिक हिस्ट्री से रिलेटेड अभी तक कराया है तो उसका पीडीएफ हम टेलीग्राम पे हैंड रिटन देते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको कोई पीडीएफ, कुछ कुछ टॉपिक का हम हैंड रिटन नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि हमारे पास भी समय का अभाव है, तो इस वजह से उस टॉपिक के लिए आप उसका भी हम लोग ऐसा तो ज़रूर प्रावधान कर दिए हैं जिससे कि आपको आसानी से मिल जाएगा और बाकी वो आपको टाइपिंग वाला मिल जाएगा। बाकी जो हैंड रिटन है वो काफ़ी नोट्स पड़े हुए हैं, आप उसको आसानी से ले सकते हैं और उसको आप तैयारी उसकी आराम से कर सकते हैं। तो चलिए अगले वीडियो में फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।